यहाँ पर एक क्वेश्चन है, considering H2O as a weak field ligand, है ना, H2O को जो है वीक फील्ड लिगेंड मानते हुए the number of unpaired electrons in, ये जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड यहाँ दे रखा है, मैग्नीज है यहाँ पर सेंट्रल मेटल आयन, है ना, और इससे क्या जुड़ा हुआ है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड से H2O ligand जुड़ा हुआ है, कितना, सिक्स जो है, यानी मैग्नीज की कोऑर्डिनेशन नंबर कितनी है, सिक्स है, और इस कोऑर्डिनेशन स्फीयर के ऊपर ओवरऑल क्या है, टू पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट है। तो ये जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है इसके अंदर जो है unpaired electrons कितने होंगे, किसके, सेंट्रल मेटल आयन के अंदर, मैग्नीज के अंदर will be, है ना, unpaired इलेक्ट्रॉन कितने होंगे। और यहाँ पर जो है मैग्नीज की जो है एटॉमिक नंबर यहाँ पर दे रखा है कितना, ट्वेंटी फाइव होता है एटॉमिक नंबर, यानी नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। तो यहाँ पर आंसर होगा बी फाइव। ये किस तरह से होगा आइए हम देखते हैं। हम जानते हैं किसी भी एलिमेंट के अंदर जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं उसमें उतने ही क्या होते हैं, नंबर ऑफ electrons होते हैं। तो हम यहाँ पर मैग्नीज है ना, इसमें कितने electrons है, ट्वेंटी फाइव, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम लिख लेंगे, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो यहाँ पर हमने मैग्नीज के ट्वेंटी फाइव electrons का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख लिया है। फोर एस टू तक क्या हो जाते हैं, ट्वेंटी electrons, और थ्री डी में फाइव electrons है। ये इस तरह जो है ट्वेंटी फाइव electrons, पच्चीस इलेक्ट्रॉन मैग्नीज के अंदर होते हैं। अब यहाँ पर अगर हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में देखें तो यहाँ पर जो है मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, हम जानते हैं कि जो हमारा H2O होता है ये क्या होता है, न्यूट्रल लिगेंड होता है, ठीक है ना। इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, ज़ीरो होती है। तो यहाँ पर जो है H2O weak field ligand कितने हैं, सिक्स है, लेकिन सबकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, ज़ीरो है। तो यहाँ पर जो ओवरऑल टू पॉजिटिव है, ये ऐसी कैसी ऑक्सीडेशन स्टेट किसकी हो जाएगी, मैग्नीज की हो जाएगी। यानी मैग्नीज क्या हो जाएगा यहाँ पर, M N two positive oxidation state वाला है, ठीक है ना, यानी इसमें से दो इलेक्ट्रॉन जा चुके हैं। तो यहाँ पर M N two positive oxidation state वाले जो है मैग्नीज का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, यहाँ पे से जो लास्ट शेल है, है ना, सबसे लास्ट शेल क्या है, फोर एस, क्योंकि यहाँ पे one S two S two P दूसरा शेल, और ये थर्ड शेल, और ये क्या है, फोर्थ शेल। तो सबसे लास्ट शेल में से क्या है, दो electrons रिलीज हो गए हैं, निकल गए हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, फोर एस में से दो इलेक्ट्रॉन को हम हटा देंगे, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे electronic configuration M N two positive का, फोर एस में से फोर एस में से दो इलेक्ट्रॉन्स चले गए तो फोर एस क्या हो गया, ज़ीरो, है ना। अब हम इनको क्या करेंगे, लाइन से जमा लेंगे, यानी थ्री वाले, है ना, थ्री शेल वाले और फोर शेल वाले को लाइन से हम सेट कर लेंगे। तो ये किस तरह से हो जाएगा, तो ये इस तरह से हमने इसको सेट कर लिया लाइन से, है ना। ये थर्ड शेल वाले हो गए और ये फोर एस में से दो इलेक्ट्रॉन चले गए तो ये खाली हो गया। और फोर्थ शेल का फोर पी सब शेल भी खाली पड़ा है ना, ये ऑर्बिटल्स भी खाली पड़े हैं और फोर डी ऑर्बिटल्स भी क्या है यहाँ पर वेकेंट है, खाली है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं तो थ्री डी जो ऑर्बिटल है इसमें क्या है, फाइव electrons हैं, ठीक है ना। और बाकी फोर्थ जो शेल है, चौथा कोश, वो पूरा क्या है, खाली पड़ा है। तो हम जो है थ्री डी से लेके फोर डी तक, है ना, सारे सब शेल्स के ऑर्बिटल्स को हम नीचे बना लेते हैं। अब यहाँ पर हमने जो है थ्री डी से लेकर फोर डी तक के सारे ऑर्बिटल्स यहाँ पर बना दिए हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे थ्री डी में कितने हैं, फाइव electrons हैं। तो इन electrons को हम थ्री डी में क्या करेंगे, हमारे आफबाउ रूल से, है ना, हुंड रूल से यहाँ पर हम इसको भर देंगे। तो थ्री डी में कितने हैं, फाइव electrons, तो वन टू थ्री फोर और फाइव electrons हमने यहाँ पर फिलअप कर दिए। फोर एस में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, ये खाली है, फोर पी खाली है और फोर डी, है ना, ये तीनों ऑर्बिटल्स खाली हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें अब इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में, तो यहाँ पर हमने जो है एम एन टू पॉजिटिव के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को यहाँ पर जो है लिख लिया है, ठीक है। और अब यहाँ पर अभी H2O यानी weak field ligand यहाँ पर अभी अटैच नहीं हुआ है। तो जैसी ये सिक्स H2O है ना मॉलिक्यूल्स लिगेंड जैसे ही एम एन टू पॉजिटिव के पास आए तो ये क्या करेगा, weak field ligand होने की वजह से, है ना, क्या है, weak field ligand है, जैसा हमें पहले ही क्वेश्चन में कह दिया गया है। तो ये क्या करेगा, जैसे ही यहाँ पर एम एन टू पॉजिटिव के पास आएगा तो ये क्या करेगा, weak field होने की वजह से इसको यानी थ्री डी फाइव के फाइव electrons को प्रेस नहीं कर पाएंगे। ये, ये जो सिक्स जो है हमारे पास लिगेंड्स हैं जो कि वीक हैं, ठीक है ना, तो ये क्या करेंगे, इसको वीक होने की वजह से इन फाइव, है ना, unpaired electrons को प्रेस नहीं कर पाएंगे। तो ये क्या हो पाएंगे, पेयर में नहीं हो पाएंगे, इनका पेयर जोड़ा नहीं बन पाएगा, ठीक है। अगर ये H2O क्या होता, स्ट्रॉन्ग फील्ड ligand होता तो ये क्या करता, पेयर कर देता और बाहर के थ्री डी इलेक्ट्रॉन अंदर के थ्री डी electrons के साथ जोड़ा बना लेते, पेयर बना लेते, और इस तरह थ्री डी ऑर्बिटल में बस एक unpaired इलेक्ट्रॉन, एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन बचता। यानी H2O के स्ट्रॉन्ग फील्ड ligand होने की स्थिति में क्या होता, थ्री डी फाइव में ये हमारे फाइव ऑर्बिटल्स, तो इस कंडीशन में ये क्या हो जाता, ये पेयर हो जाता, ये पेयर हो जाता और यहाँ पर क्या होता, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर बच जाता, तो हमारा आंसर क्या होता, वन होता। लेकिन यहाँ पर चूंकि weak field ligand है H2O, ठीक है, तो ये क्या करेगा, इनको पेयर नहीं कर पाएगा, तो इस कंडीशन में ये सारे ही अनपेयर्ड रह जाएंगे, ये सारे ही अनपेयर्ड रह गए। तो क्या है हमारा आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आंसर हमारा बी, यानी फाइव unpaired electrons होंगे इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में, ठीक है ना। और ये जो हमारा H2O है ये फिर कहाँ से फिलअप होना शुरू होगा, है ना, ये क्या है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुड़ा होता है H2O इस एम एन टू पॉजिटिव से, यानी सेंट्रल मेटल आयन से। तो अब यहाँ पर इसको H2O को खाली जगह कहाँ पर मिलेगी, यहाँ पर मिलेगी। तो ये अपना एक लोन पेयर लेकर, है ना, कहाँ पर फोर एस से भरना शुरू होगा। तो यहाँ पर हम H2O के जो है एक लोन पेयर को इस तरह से क्रॉस की तरह हम बता रहे हैं, तो दो electrons यहाँ पर भर जाएंगे, है ना, एक H2 यहाँ पर टोटल कितने, सिक्स H2O है, तो दो electrons, है ना, कोऑर्डिनेट बॉन्ड के जो है एक एक लोन पेयर यानी दो दो electrons ये हर ऑर्बिटल को देता जाएगा। सिक्स H2O है तो यहाँ पर इसने दिए, ठीक है ना, यहाँ पर दिया, यहाँ पर दिया, यहाँ पर दिया कोऑर्डिनेट बॉन्ड, एक H2O यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर दिया, ठीक है ना, फोर H2O हो गए, एक H2O यहाँ पर देगा अपना लोन पेयर और एक H2O जो है यहाँ पर अपना लोन पेयर देगा, ठीक है ना, ये यहाँ पर एक, ठीक है। तो ये हमारे टोटल क्या हो गए, सिक्स H2O, ठीक है ना, ये हमारे सिक्स H2O जो हैं इन्होंने क्या करा, अपना एक एक लो, लोन पेयर जो है फोर एस, फोर पी और फोर डी ऑर्बिटल्स में दिया है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो है एम एन टू पॉजिटिव से बना लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर कहाँ कहाँ पर इसने अपना जो है कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाया है, है ना, लोन पेयर देके फोर एस से लेकर, है ना, फोर एस का एक ऑर्बिटल, फोर पी के तीन ऑर्बिटल और फोर डी के दो ऑर्बिटल, यानी यहाँ पर इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, एक तो एस ऑर्बिटल है, तीन जो है पी ऑर्बिटल हैं और डी ऑर्बिटल कितने हैं, दो हैं। यानी यहाँ पर जो है इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में जो है हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, S P three D two, यानी टोटल इसका स्टेरिक नंबर क्या हो जाएगा, दो तो डी है, तीन पी है, फाइव और एक एस है सिक्स, यानी यहाँ पर इसका क्या हो जाएगा स्ट्रक्चर, इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा ऑक्टाहेड्रल यानी टेट्रागोनल बाइपिरामिडल। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, कितने unpaired इलेक्ट्रॉन है हमें ये बताना था। तो यहाँ पर जो है इसमें इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में फाइव जो है unpaired electrons होंगे। इसका आंसर होगा बी। Thanks for watching.
Video को लाइक कर देना। फटाफट सब्सक्राइब करो।